मैं क्यों मना कर रहा हूं किताब खोलने के लिए? आप खोलोगे सीधा दूसरे पेज पे पहुंचोगे एनसीईआरटी के और आपको इंटरफेस मिल जाएगा, आपको इंटरफेस मिल जाएगा। तो यही तो दिक्कत है, direction is more important than hard work. आप इसको पढ़ना स्टार्ट कर दोगे, ये तो मैंने पढ़ाया ही नहीं, ये तो मैंने पढ़ाया ही नहीं, मैंने सिर्फ ये पैराग्राफ पढ़ाया, मैंने सिर्फ ये पैराग्राफ पढ़ाया। आप सोचोगे सर ने interface interface G one S G two पढ़ा, आप ये पढ़ना स्टार्ट कर दोगे और ये मैंने पढ़ाया ही नहीं और आपका कॉन्फिडेंस खत्म हो जाएगा। एक बार जो साला कॉन्फिडेंस गया ना, फिर, फिर नहीं आता। नीट का एग्जाम निकालना अलग चीज है और पूरे साल पढ़ना अलग चीज है। नीट के एग्जाम में अच्छों अच्छों की हालत खराब हो जाती है क्योंकि डर लगने लग जाता है, हालत खराब हो जाती है, डर लगने लग जाता है। सालों बस इस डर से जीतना है। ये डर लगना बंद हो गया ना, उस दिन डॉक्टर बन जाओगे। आधों की तो एग्जाम में हालत खराब हो जाती है, एग्जामिनेशन हॉल में पेपर देख के रूह कांप जाती है। क्यों? क्योंकि बाहर पेरेंट्स बैठे होते हैं। जैसे ही बच्चा बाहर निकलेगा पेरेंट्स बोलेंगे बता एग्जाम कैसा हुआ। अगर तेरा एग्जाम खराब हुआ होगा तो कहेगा ठीक ही हुआ। तो इसलिए डर लगता है। पूरा साल पढ़ना अलग चीज होती है, अरे दुनिया पढ़ती है, लेकिन फ्रंट पे खेलना, बड़े खेल खेलना, एग्जामिनेशन हॉल में दबंग की तरह खेलना, वो सबके बस की बात नहीं होती। इसलिए कह रहा हूं अभी मत पढ़ना। मैं तुम्हें क्यों मना कर रहा हूं कि अभी इसको मत पढ़ना, अभी इसको मत पढ़ना, अभी इसको मत पढ़ना। तो मेरी बात को समझना, जैसे पढ़ा रहा हूं वैसे पढ़ाई करते रहना, ठीक? जैसे पढ़ा रहा हूं वैसे पढ़ाई करते रहना। क्वेश्चंस भेजे थे उनको लगा लेना, उनका डिस्कशन भी होगा। और बहुत ज्यादा देखिए, ये जो पीपीटी है यही आपके नोट्स हैं, ठीक है। इसमें मैं एनसीईआरटी का एक एक वर्ड कवर करता हूं, कुछ फालतू एक्स्ट्रा नहीं पढ़ाता। एक्स्ट्रा पढ़ाना मुझे भी आता है, नॉलेज मुझे भी है, कंटेंट मेरे पास भी है। बारह तेरह साल हो गए पढ़ाते हुए। आकाश इंस्टीट्यूट का एक्स एकेडमिक हेड रहा हूं, मेडिकल विंग का, जयपुर, थाने, मुंबई और देहरादून। उसके बाद एलएन में था, फिर PW में हूं और PW में ही रहूंगा। तो उतना ही देता हूं मैं जितना जरूरी है। एनसीईआरटी को उसी स्टाइल में पढ़ाता हूं जिस स्टाइल में पढ़ाना है, कॉम्प्लिकेट करके नहीं पढ़ाता। देसी आदमी हूं, देसी भाषा में पढ़ाता हूं, नॉर्मल जैसा है वैसा ही पढ़ाता हूं। अगर तुम सच में सारे स्टूडेंट हो तो तुम्हें कभी दिक्कत नहीं आएगी। तुम में एक आधा स्पैमर हो, मेरी बेइज्जती करने आया है, मुझे गाली या गलत बोलने आया है, वो चीज अलग है, तो बोल देना, लेकिन फिर पढ़ाई कर लेना। बस मेरा कहने का मतलब ये है, जैसे कह रहा हूं वैसे पढ़ते रहना। जो चैप्टर पढ़ा दिया पीपीटी से पढ़, और NCERT को रीड कर और क्वेश्चन कर, क्वेश्चन कर। 232 क्वेश्चन है, 232 क्वेश्चन में से 50 या 60 क्वेश्चन ऐसे होंगे जो अच्छे होंगे, जो तेरे को आएंगे ही नहीं, 70-80, उन पे गोला लगा ले। तो लास्ट टाइम में हम इन्हीं की प्रैक्टिस करेंगे। इनमें 70-80 क्वेश्चन ऐसे होंगे जिसके तेरे को आंसर की देखने की भी जरूरत नहीं है, उन क्वेश्चन को सॉल्व करके हटा दे, लिस्ट से हटा दे, क्वेश्चंस को कम कर। फिर जब तू दोबारा रिवीजन करेगा तो इनमें वो 60-70 क्वेश्चन जो तेरे को आते थे बट तुझे आंसर की देख के कंफर्म करना पड़ा, उनको सॉल्व करना, और उन 60 क्वेश्चन को सॉल्व करना जो तेरे से हुए ही नहीं। तो जो 60 क्वेश्चन की तूने आंसर की देखी थी एक बार, उनको भी सेकेंड राउंड में उनको भी 60 में से 30 कर देना, 30 को हटा देना। तो ऐसे करते करते आखिरी में जब तू इस पहुंचेगा तो तेरे पास 30 से 35 ही अच्छे क्वेश्चन बचेंगे करने के लिए। तो इस तरीके से तुमको पढ़ाई करनी है।